आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक ये थ्री बाई थ्री का डिटर्मिनेंट, ठीक है, ये ए के इक्वल है, तो ये जो वाला डेटा, ये डिटर्मिनेंट है, ये किसके इक्वल होगा, ये अपने को फाइंड आउट करना है, ठीक है। ऑप्शन में दिए हुए हैं in terms of A and identity matrix of order three, ठीक है। सबसे पहले मैं देखिए जो ए लिखा हुआ है ये क्या है, ये तो है minus one seven zero two one minus three three four one, ठीक है। अगर मैं इसका एडजॉइंट मैट्रिक्स निकालने की कोशिश करता हूँ, डिटर्मिनेंट, यहाँ पे एडजॉइंट मैट्रिक्स अगर देखता हूँ, ए को मैं इस तरह मान लेता हूँ, ठीक है, तो ये मेरे पास कैसे आएगा, ये होगा माइनस वन की पावर, ये देखिए C one one, C one two, C one three, C two one, C two two, C three two three, C three one, C three two, C three three का ट्रांसपोज, ठीक है। और जो कोफैक्टर जो सी आई ऑफ जे होगा ये होगा माइनस वन की power I plus J into M of I J minor, ठीक है। अब ये कैसे निकलता है देखिए, अगर मैं यहाँ पे सी वन वन निकालने की कोशिश करूँ तो वो निकलेगा माइनस वन की power one plus one into M one one, ठीक है, यानी एम वन वन के इक्वल होगा। और एम वन वन जो होगा वो ये जो वन है यानी ए वन वन, इसके इधर वाले को छोड़ दो, इसको नीचे वाले को छोड़ दो, बचा कितना, एक ये बच गया, ये बच गया, ये फोर एलिमेंट्स बच गए, ठीक है। तो इनका क्रॉस मल्टीप्लाई, तो इनका जो डिटर्मिनेंट होगा यानी वन माइनस थ्री फोर और वन, दैट मीन्स ये क्या आ जाएगा मेरे पास वन प्लस ट्वेल्व यानी थर्टीन आ गया। तो सी वन वन की वैल्यू थर्टीन आ गई। सिमिलरली अगर मैं कोई भी एक रैंडमली निकालना चाहूँ, सी टू थ्री अगर निकालना चाहूँ तो वो आएगा माइनस वन की power two plus three into M two three, ठीक है, तो यानी माइनस के एम टू थ्री, हेंस ये आएगा मेरे पास टू थ्री का मतलब क्या हो गया, ये वाला, ये टू थ्री है, सो ये वाले, ये वाली रो, ये वाला कॉलम छोड़ दो, तो बचा क्या माइनस वन सेवन और थ्री और four, minus one seven three and four, ठीक है। तो ये आ जाएगा minus of minus four minus कितना हो जाएगा twenty one, that means twenty five, ठीक है। बट यहाँ पे जो इसका अगर अब मैं एडजॉइंट में अब भरूंगा तो यहाँ पे देखिए एडजॉइंट मेरा कैसे बनेगा, एडजॉइंट ऑफ ए ये बन के आएगा, इसका ट्रांसपोज करना होता है, ठीक है। सो ये आ जाएगा C one one, C one two, C one three, C two one, C two two, C two three, C three one, C three two, C three three, ठीक है। सो सी वन वन की वैल्यू तो मेरे पास आई है थर्टीन और सी टू थ्री की वैल्यू आई है ट्वेंटी फाइव, ठीक है।
इसी तरह अगर मैं यहाँ पे ये अगर एलिमेंट सारे फिल करता हूँ सो बेसिकली मेरे पास जो डिटर्मिनेंट बनेगा वो ये वाला ही बन जाएगा सेम, यानी जो ये जो डिटर्मिनेंट लिखा हुआ है ये इसका एडजॉइंट लिखा हुआ है, ठीक है। तो हेंस और इसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू पूछिए, determinant of adjoint of A, ये क्या होता है, ये होता है मॉड ऑफ ए की पावर डिटर्मिनेंट की power n minus one, it means determinant A की power three minus one and determinant of A का square, that is means A square. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर वन। अगर इसके मैं सारे नाइन एलिमेंट्स भी चेक तो कर नहीं सकता, लेकिन यहाँ पे शो कर सकता हूँ। तो ये क्लियरली विजुअल है कि जो ये, ये जो लिखा हुआ है, अगर मैं ए एक ऐसा मैट्रिक्स मानता हूँ, ठीक है, उस मैट्रिक्स का एडजॉइंट जो मैट्रिक्स होगा वो ये वाला मैट्रिक्स है, और यहाँ से इस वाले फॉर्मूले की हेल्प से मैं इसका डिटर्मिनेंट भी कैलकुलेट कर सकता हूँ, ठीक है। तो thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।